गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम कक्षा छठी का पाठ सोलह द्वीप की खोज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम शब्दार्थ पढ़ते हैं। तो सबसे पहला शब्द है पाषाण, जिसका अर्थ है पत्थर, सक्रिय, कार्य में लगे होना, सशंकित, संदेह से भरे हुए, आश्वस्त, निश्चिंत, कौतूहल का अर्थ है उत्सुकता, भार वहन क्षमता। भार वहन क्षमता का अर्थ है भार ढोने की क्षमता होना, सर्वाधिक, सबसे अधिक, उपलब्धि, प्राप्ति या सफलता, उपहार, तोहफा, तरकीब, योजना, विस्मित, आश्चर्यचकित, तब्दील, बदलना। अब हम प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, आदिवासियों के जीवन की पहली बड़ी उपलब्धि क्या थी? तो आदिवासियों के जीवन की पहली उपलब्धि यह थी कि उन्होंने अथक परिश्रम और सूझबूझ से केनो नामक नाव का निर्माण किया था। दूसरा प्रश्न है, चावरा वासियों ने जब केनो को देखा तो क्या किया? तो चावरा वासियों ने जब केनो को देखा तो यह निष्कर्ष निकाला कि आसपास कोई अन्य द्वीप अवश्य है जहाँ से यह अद्भुत चीज आई है। फिर उन्होंने याम और फलों को चखा। आश्वस्त होने पर कि वे हानिकारक नहीं हैं, वह सारी सामग्री उन्होंने चावरा निवासियों में वितरित कर दी, अर्थात बंटवा दी। तीसरा प्रश्न है, चावरा वासियों और कार निकोबार वासियों में क्या-क्या समानताएं और भिन्नताएं थी? तो इसका उत्तर है, चावरा वासी और निकोबार वासी दोनों ही आसपास के लोगों के बारे में जानना चाहते थे, पर निकोबार वासी अधिक उत्सुक थे, इसलिए उन्होंने पता लगाने के लिए नाव बनाकर समुद्र में छोड़ी। दोनों द्वीपों के लोगों का रंग रूप और आचार व्यवहार एक जैसा था, पर भाषा में थोड़ा परिवर्तन था। चावरावासी मिट्टी के बर्तन बनाना जानते थे, जबकि निकोबार वासी मिट्टी के बर्तन बनाना नहीं जानते थे। अब एक शब्द में उत्तर दीजिए। तो पहला प्रश्न है, आदिवासियों की जीवन शैली किसके समान थी? तो उनकी जीवन शैली पाषाण युग के समान थी। दूसरा प्रश्न है, मनुष्य का स्वभाव कैसा रहा है? तो मनुष्य का स्वभाव खोजी प्रवृत्ति का रहा है। तीसरा प्रश्न है, आदिवासियों द्वारा तैयार की गई नाव को क्या नाम दिया गया? तो केनो नाम दिया गया। सर्वप्रथम केनो में क्या रखकर समुद्र में छोड़ा गया? याम और अन्य फल उसमें रखकर समुद्र में छोड़े गए। दूसरा प्रश्न है, कार निकोबारियों द्वारा समुद्र में छोड़ी गई केनो नाव कौन से द्वीप के तट पर पहुँची? तो केनो नाव चावरा द्वीप के तट पर पहुँची। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने लघु उत्तरीय प्रश्नों पर चर्चा की। अगले वीडियो में हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों पर चर्चा करेंगे।